ओके सो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में one ui 6.1 update की roll out को लेकर एक लेटेस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज शेयर करने वाला हूं। सो, अगर आप samsung का कोई भी स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी स्मार्टफोन सीरीज का स्मार्टफोन है, और अगर वो एलिजिबल है one ui 6.1 update के लिए, तो यार आज की इस वीडियो को आप पूरा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना, क्योंकि one ui 6.1 update की roll out को लेकर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछली कुछ वीडियोज में मैंने आपको बताया कि samsung ने कौन कौन से स्मार्टफोन पर one ui 6.1 update की टेस्टिंग स्टार्ट कर दी है और बहुत सारे स्मार्टफोन्स के टेस्ट बिल भी मैंने आपके साथ में शेयर किए। और लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आगे जो वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूं उसमें आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज देने वाला हूं one ui 6.1 update की roll out को लेकर। सो पिछली बहुत सारे वीडियोस में बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि यार आखिर one ui 6.1 update India में roll out कब तक होगा। अभी तक तो टेस्टिंग चल रही है, लेकिन आखिर कब तक इंडिया में ये update roll out होगा, क्योंकि अब तो S24 series भी लॉन्च हो चुकी है, तो कब से samsung अपने स्मार्टफोन्स को one ui 6.1 का update roll out करना स्टार्ट करेगा। अगर one ui 6.1 update की अगर बात करें तो S23 series को ये जो update है वो कब तक मिल जाएगा, इसको लेकर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर आई है जो कि आपके यहां पर सामने है। देख सकते हैं samsung की तरफ से ऑफिशियली यहां पर one ui 6.1 update की roll out को लेकर गैलेक्सी एस मैनेजर की तरफ से यहां पर ये samsung की ऑफिशियल वेबसाइट है और यहां पर गैलेक्सी एस मैनेजर ने खुद यहां पर जो है वो कहा है कि samsung one ui 6.1 का update कब तक आ जाएगा, उसको लेकर ये इंफॉर्मेशन है जो मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। आपको यहां पर इसका साइड में स्क्रीनशॉट भी लगा दूंगा जिससे कि आपको इसको समझने में और पढ़ने में आसानी रहेगी। अब देखिए यहां पर one ui 6.0 update का जो सिक्योरिटी पैच है फरवरी मंथ का, उसे अभी samsung के ये सारे स्मार्टफोन सीरीज जैसे S21 series, S22 series और S23 series के लिए samsung की तरफ से यहां पर जो प्रोसेस है वो चल रहा है। और samsung पहले one ui 6.1 update से पहले फरवरी का सिक्योरिटी पैच इन सारे स्मार्टफोन सीरीज को roll out करेगा, डिस्ट्रीब्यूट करेगा, उसके बाद में one ui 6.1 का update roll out किया जाएगा। अब यहां पर फरवरी का जो update है वो थोड़ा सा डिले हो गया है। यहां पर या तो मिड फरवरी को या फिर लेट फरवरी को one ui 6.1 update से पहले फरवरी का जो update है उसे roll out किया जाएगा। और बात करें यहां पर one ui 6.1 update की, तो इन सारे ही स्मार्टफोन सीरीज को ये जो update है वो फर्स्ट हाफ ऑफ 2024 में roll out किया जा सकता है। अब ये फर्स्ट हाफ ऑफ 2024 मतलब जून 2024 से पहले पहले ये update जो है वो सारे ही स्मार्टफोन सीरीज को roll out किया जा सकता है। अब इसको लेकर samsung ने यहां पर साफ क्लियरली मेंशन कर दिया है कि samsung यहां पर one ui 6.0 के एरर्स को पहले फिक्स करेगा, उसके बाद में new features of one ui 6.1 को जो है वो roll out करेगा। इसके लिए आपको थोड़ा पेशेंस रखना है और one ui 6.1 को बहुत सारे न्यू फीचर्स के साथ में रोल आउट किया जाएगा। उसके लिए थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि अभी फिलहाल के लिए Samsung one ui 6.0 update के जो एरर्स है उसे फिक्स करेगा। उसके बाद में हाफ ऑफ 2024 मतलब फर्स्ट हाफ ऑफ 2024 से पहले पहले samsung के सारे एलिजिबल स्मार्टफोन्स में one ui 6.1 का update आ जाएगा। तो यहां पर अगर एक्सपेक्टेड date की बात करें या फिर मंथ की बात करें, अभी ऑफिशियली कोई कंफर्मेशन तो नहीं है कि कौन से मंथ में S23 series को 6.1 का update मिलेगा। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग samsung अपनी S23 series के लिए one ui 6.1 update को मार्च के फर्स्ट वीक से या फिर मिड मार्च तक रोल आउट करना स्टार्ट कर सकता है। उसके बाद में धीरे धीरे बाकी के एलिजिबल स्मार्टफोन्स में भी ये update जो है वो आ सकता है। सो, इसका मतलब ये नहीं कि one ui 6.1 का update S23 series के लिए लास्ट मार्च तक आएगा, हो सकता है samsung उसे पहले भी रोल आउट कर सकता है। यहां पर फिलहाल के लिए ये जो एरर्स आ रहे थे वो पर्टिकुलर किसी रीजन में आ रहे थे, जैसे यहां पर नीचे मेंशन किया हुआ है कि this above information is for S series terminals release in Korea. लेकिन फिलहाल के लिए samsung पहले इसे फिक्स करेगा, उसके बाद में जैसा कि इन्होंने क्लियर यहां पर बता दिया है कि फर्स्ट हाफ ऑफ 2024 से पहले पहले जो update है उसे रोल आउट कर दिया जाएगा। तो फिलहाल तो one ui 6.1 update को लेकर यही न्यूज निकल कर आई थी। आगे one ui 6.1 update की रोल आउट को लेकर या फिर इसकी ऑफिशियल टाइमलाइन को लेकर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज आती है तो यहां पर आपको उसकी डिटेल्ड वीडियो डेफिनेटली से मिल जाएगी। तो यार उसके लिए आपको चैनल को तो सब्सक्राइब करना होगा जो कि बिल्कुल फ्री है। तो यार जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस आप मिस नहीं करेंगे। तो फिलहाल तो यही सब कुछ था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.